शुक्रवार, शनिवार, इतवार तीन दिन की दिव्य कथा तो चलेगी शाम के चार बजे से लेके सात बजे तक, और दिव्य दरबार जो है वो दिव्य दरबार सवेरे ग्यारह बजे से लेके दो बजे तक चलेगा।
हम्म हम्म
तो स्वास्थ्य का भी एक वो लगेगा और एम्बुलेंस पाँच से सात ambulance any how any time खड़े रहेगी, दूर करेंगे और लोगों की भावना, और दूर दूर से फ़ोन आ रहे हैं, मेरे पास हज़ारों कॉल्स आ रहे हैं क्योंकि लाखों की भीड़ रहेगी, तो एक व्यवस्था बनाई जाएगी।
हम्म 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 हम्म, जी। हम्म हम्म
खाने का रोज़ का पचास से साठ हज़ार लोगों की खाने की महाप्रसाद बनेगा जो लोगों को मिलेगा।
जी।
देखिए, नो डाउट कि लाखों लोग आएंगे, लेकिन हम पूरी व्यवस्थाएं कर रहे हैं और पानी के मौसम को देखते हुए वाटर प्रूफ करवा रहे हैं।
जी। जी। राज तिलक की तै- करो तैयारी, आ रहे हैं भगवाधारी। मेरे साथ दया सिंह जी मौजूद हैं जो पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी को BHILAI में बुला रहे हैं। मैं अभी BHILAI में मौजूद हूँ जयंती स्टेडियम में, जहां पर महाराज आने वाले हैं। व्यवस्था कैसे होने वाली है, क्या कुछ होने वाला है, कितने लोग आने वाले हैं, पूरी बात विस्तार से करेंगे दया सिंह जी के साथ। क्या कुछ होने वाला है?
पंडित धीरेन्द्र शास्त्री जी जो हनुमंत दिव्य कथा जो होने जा रहा है बाईस सितंबर, तेईस सितंबर और चौबीस सितंबर को, तो वो एक भव्य रूप होगा।
जी।
शुक्रवार, शनिवार, इतवार तीन दिन की दिव्य कथा तो चलेगी शाम के चार बजे से लेके सात बजे तक, और दिव्य दरबार जो है वो दिव्य दरबार सवेरे ग्यारह बजे से लेके दो बजे तक चलेगा।
हम्म हम्म
तो इस तरह से तीन दिन की कथा है, एक बड़ी तैयारियां हैं। ये जो ग्राउंड आपको दिख रहा है, ये ग्राउंड वहाँ स्टेज से शुरू होगा और स्टेज से शुरू होके वहाँ लास्ट जाएगा, मतलब तीन सौ बाई सात सौ ये ग्राउंड होगा, तो जो डोम बनेंगे और साथ में ये डोम के साथ साथ में आप देखेंगे वो किनारे वाली जगह होगी, वो किनारे वाली जगह जो होगी वहाँ पर प्रशासन का एक बड़ा ऑफिस होगा और प्रशासन के साथ साथ में प्रशासन का ऑफिस होगा, उसके बाद फायर ब्रिगेड का वो एक अलग ऑफिस होगी, फिर स्वास्थ्य केंद्र, क्योंकि कई डॉक्टर्स वगैरह, कई नर्सिंग होम के लोग भी क्या बोलते हैं लगे हैं, जुड़े हैं, और वो कहीं ना कहीं उनका सेवा का भाव भी है, क्योंकि डॉक्टर, क्योंकि कब किसको कैसा ग्लूकोज की ज़रूरत पड़ जाए या फिर कुछ हल्के फुल्के कोई भी चीज़, दवा, तबीयत ख़राब, बुखार, कई प्रकार की चीज़ें हैं, तो स्वास्थ्य का भी एक वो लगेगा।
हम्म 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 जी। हम्म जी। हम्म हम्म जी। हम्म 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 हम्म
और एम्बुलेंस पाँच से सात ambulance any how any time खड़े रहेगी।
हम्म हम्म
ऐसे कई नर्सिंग होम लोगों से संपर्क किया गया, डॉक्टर्स वगैरह सब लोग हर तरह का, और हर समाज के लोग, जो हर समाज के प्रमुख लोग हैं, समाज के अध्यक्ष लोग हैं, उन सबसे हम चर्चा कर रहे हैं, उनसे एक एक करके बात कर रहे हैं। सबका एक बड़ा सहयोग होगा और सहयोग के साथ हर काम को, क्योंकि इस काम को, क्योंकि ये बड़ा काम है, बोलबम समिति ने इस बेड़ा को उठाया है, लेकिन बोलबम समिति में हज़ारों लोग यहाँ कार्यरत हैं और हज़ारों हमारे वॉल्टियन रहेंगे। लेकिन साथ ही साथ में आप देखेंगे कि पूरा BHILAI, चूँकि धर्म के उपासक और धर्म की नगरी भिलाई कहा जाता है।
हम्म हम्म।
और चूँकि पंद्रह वर्षों से भोले बाबा की बारात बोलबम सेवा एवं कल्याण समिति निकाल रही है, तो कहीं ना कहीं सेवा का भाव रहा है और हमारी जो पूरी टीम के लोग हैं उससे काफ़ी अति उत्साहित है।
हम्म जी। जी।
तो धीरे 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 हम कारवाओं के साथ में धीरे धीरे कहाँ किस तरह करना, तो हमने अभी प्रशासन से भी चर्चा हमने नॉर्मल वे में की है, बैठक करना है और आयुक्त महोदय से भी हमने निगम के नॉर्मल चर्चा की है, बैठक करना है।
जी। हम्म
तो एक बड़ी व्यवस्था के तहत एक बड़ी तैयारियां हम कर रहे हैं और सभी समाज के लोगों को संगठित करके एक बड़ी ताकत खड़ा कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
और हर जगह धर्मशाला वगैरह है तो उस धर्मशाला को भी हम बुक कर रहे हैं, कई होटल्स वगैरह हैं उनको हम लोग बुक कर रहे हैं।
जी।
तो हर प्रकार का सबका सोच और सबके सहयोग से हम एक बड़ी तैयारियाँ कर रहे हैं ताकि सबके सहयोग, सबके प्रेम और सबके सहयोग से एक बड़ी ताकत खड़े हो।
हम्म हम्म।
और बाबा चूँकि धीरेन्द्र शास्त्री जी आ रहे हैं, तो बाबा धीरेन्द्र शास्त्री जी आ रहे हैं तो यहाँ कई लोगों का भला होगा, कई लोग के दुख हैं, तकलीफ हैं, परेशानियाँ हैं, संकट हैं, वो सब चीज़ों को वो दूर करेंगे।
जी।
और लोगों की भावना, और दूर दूर से फ़ोन आ रहे हैं, मेरे पास हज़ारों कॉल्स आ रहे हैं, क्योंकि लाखों की भीड़ रहेगी तो एक व्यवस्था बनाई जाएगी ताकि सब लोगों को कहीं ना कहीं जिस भाव से आएँ तो उस भाव से दर्शन लाभ भी लें, उनका आशीर्वाद भी ले लें और आशीर्वाद के साथ में वो कहीं ना कहीं भिलाई का एक नाम जो कद है, पहचान है, तो धर्म की नगरी और भिलाई को लोग उस भाव से जानते हैं।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म
तो हम हर तरह के सहयोग और साथ में रह के हर तरह से चाहेंगे कि उनकी हर किसी की मनोकामना भी पूर्ण हो।
जी। पिछली बार आपने बताया था कि तीन तीन कोटेशन आपके पास आ चुका है टेंट के लिए, डोम के लिए, तो किसका कोटेशन फाइनल हुआ है, अभी कितने की लागत से बनाया जा रहा है?
हम्म। अभी अभी हमने फाइनल नहीं किया है, लेकिन आके यहाँ हमने एक एक चीज़ का कर दिया है।
जी।
अभी कुछ दिन के बाद में यहाँ फीट के हिसाब से और वगैरह वगैरह जो रहते हैं, क्योंकि कई टेंट वाले हैं, जैसे अभी तिल्दा में चल रहा है प्रदीप मिश्रा जी का आज से कार्यक्रम है, वहाँ के टेंट वाले साहू जी हैं टेंट वाले।
हम्म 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 जी। हम्म हम्म
वैसे ही हमारे Raipur में लेंगे तो भारत टेंट वाले हैं, उसी तरह से आप लेंगे तो छिंदवाड़ा के हैं, बालाघाट के।
हम्म हम्म जी।
तो चर्चाओं का सबसे एक बात चल रही है और जल्द उसकी एक तैयारियों के साथ में हम लोग
हम्म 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 अनुमानित खर्चा क्या हो सकता है, कितने का टेंट हो सकता है वो?
अनुमानित क्या, सबका सहयोग है, सब लोग दे रहे हैं सहयोग और सब लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं।
जी।
इसलिए अब वो लोग भी धर्म प्रेमी लोग हैं, बहुत पैसे के विषय पे नहीं है, क्योंकि वो सब गुरुदेव के भक्त हैं और गुरुदेव जब कहीं भी जाते हैं तो उनका भी भाव रहता है कि हम यहाँ कार्य करें और हम यहाँ रहें।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म
और जिस तरह से बाउंसर वगैरह, महिला बाउंसर हैं, वो उज्जैन की हैं, तो उनका है कि हम रात दिन 24 घंटा सेवा देते हैं और बहुत अच्छा कार्य करते हैं।
जी। जी।
दो काम हो जाता है, दो पैसे भी मिल जाते हैं और सेवा भी हो जाता है।
हम्म। हम्म
तो सब सेवा की दृष्टि से कार्य कर रहे हैं और सेवा भगत के साथ सब मिल के एकत्रित होके इस महायज्ञ को थोड़ी थोड़ी आहुति डाल के सफल करेंगे।
हम्म। भीड़ को व्यवस्थित करना बहुत बड़ा काम होता है, तो कहाँ से एंट्री होगी, कहाँ से एग्जिट होगी, गाड़ियाँ कहाँ पार्किंग होगी?
हम वो आप वो पीछे देखिए, वो वहाँ से जो होगा, जो वे गेट होगा जहाँ से गुरुजी आएंगे, धीरेन्द्र शास्त्री जी उस जगह से आएंगे और वो वहाँ पर आपको दिख रहा होगा, वहाँ पर किचन की व्यवस्था होगी और जस्ट उसके पीछे में वहाँ पर बाथरूम, चूँकि महिलाओं की बच्चियाँ रहते हैं, थोड़ा सा परेशानी उनको जाता है, तो उसके लिए हम यहाँ पर 300 का प्रयास कर रहे हैं कि एक बाथरूम के लिए एक बड़ी व्यवस्था रहे, हाँ सैकड़ों लोग की मतलब व्यवस्था रहे और कहीं भी किसी को किसी भी प्रकार की तकलीफ ना जाए, उस भाव के साथ में एक प्रयास हम कर रहे हैं।
जी। अच्छा। जी। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। तीन सौ लोगों के लिए। हम्म। हम्म। भारत के तमाम राज्यों से लोग यहाँ पे आएंगे तो खाने पीने की व्यवस्था रहेगी?
खाने का रोज का पचास से साठ हजार लोगों की खाने की महाप्रसाद बनेगा जो लोगों को मिलेगा और दोनों टाइम की व्यवस्था रहेगी, बाथरूम की व्यवस्था रहेगी, हर तरह की व्यवस्था की एक बड़ी तैयारियां हम कर रहे हैं और तैयारियों के साथ में एक कार्य को कर रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे यहाँ पर है, यहाँ पर ऐसे सब लोगों से संपर्क, कैटरिंग वालों से भी हमने संपर्क किया है और बंटी भाई एक कैटरिंग वाले हैं जलाराम वाले, उनसे भी वो भी आए थे कल वल, वो भी चर्चा वर्चा, तो हर तरह को सब सेवा करना चाहते हैं और सेवा से लोगों का कहीं ना कहीं सहयोग हो, प्रेम हो और भाव हो और एक महायज्ञ सफल हो, उस भाव से कर।
जी। जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। महाराज जी जहाँ भी जाते हैं वहाँ जन सैलाब आ जाता है, तो यहाँ पर कितना अनुमान कर रहे हैं आप, कितने भीड़ हो सकता है यहाँ पर?
देखिए, नो डाउट कि लाखों लोग आएंगे, लेकिन हम पूरी व्यवस्थाएं कर रहे हैं और पानी के मौसम को देखते हुए वाटर प्रूफ करवा रहे हैं ताकि वाटर प्रूफ है, टेंट लगेगा और सब लोग महाराज जी के और हमारे वॉल्टियर तो हैं ही हैं, लेकिन प्रशासन, प्रशासक ये लोग भी हर तरह के धर्म कर्म में आगे बढ़ चढ़ के करते हैं।
जी। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस सब के सहयोग से हम सब मिल के इस महायज्ञ में आहुति देंगे और महायज्ञ में एक धीरेन्द्र शास्त्री जी पंडित जी जो कि हनुमान जी के स्वरूप हैं और वो आ रहे हैं, तो हम लोग बस यही कहेंगे कि राज तिलक की करो तैयारी, आ रहे हैं भगवान हरि।
हम्म। हम्म। आ रहे हैं भगवान ऐसी बातें चल रही हैं कि अगस्त में भी महाराज जी यहाँ पे आने वाले हैं, तो वो जी।
बस ऐसी कोई जानकारी नहीं है और हम तो संकल्प के साथ में हमको महाराज जी ने समय दिया है और समय के साथ में हम अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं।
जी। तो महाराज जी कहाँ रात्रि में कहाँ रुकेंगे?
ये भी व्यवस्था हम कुछ दिन बाद बताएंगे, क्योंकि महाराज जी के कुछ अनुयायी लोग हैं जो आ रहे हैं, उनको तीन चार जगह हमने देखा है।
जी। हम्म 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 तो ये दया सिंह जी हैं, साफ तौर पे आप देख सकते हैं जिस जगह जिस जगह में मैं मौजूद हूँ ये जयंती स्टेडियम है और यहीं पर ही महाराज जी आने वाले हैं।
अब वहाँ जैसी व्यवस्था बनेगी फिर आगे आपको जानकारी देंगे।
और आप देखते हैं जहाँ भी महाराज जी पहुँचते हैं वहाँ पर एक जन सैलाब उमड़ जाता है। तैयारी जो है यहाँ पे शुरू अभी होने ही वाली हैं, क्योंकि सितंबर में आने वाले हैं। दिनांक हमने आपको बताया है इक्कीस, माफ़ करिए बाईस, तेईस और चौबीस को महाराज जी यहाँ पे मौजूद होने वाले हैं। हमने पूरी बातचीत करने की कोशिश की, आपको जानकारी देने की कोशिश की कि क्या कुछ व्यवस्था रहने वाला है, क्या कुछ यहाँ पे होने वाला है। भैया KPNews की टीम मौके पर मौजूद रहेगी, यहाँ पे आपको कुछ जो कुछ भी होगा वो दिखाएगी, पूरा अपडेट बताएगी और यहाँ पर आपको पूरा लाइव देखने को अभी हमारे चैनल पर मिलेगा। इसलिए हमारे चैनल KPNews को सब्सक्राइब कर लीजिए और क्या कुछ अपडेट रहेगा उसके लिए हमारे चैनल से बने रहिए। धन्यवाद।
न्यू वीडियोस के अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें KPNews को और बेल आइकन को दबाएं।